जयेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। एक बज के छप्पन मिनट और मार्केट ने आज 120 का स्तर भी हासिल कर लिया, जो कल मैंने बोला था 120 तक आ सकता है ये, लेकिन स्टॉप लॉस वही होगा कि 120 के ऊपर क्लोज कर देगा, तो 130 आ गया। देखिए आज सुबह आपको लग रहा था कि 130 आएगा, 896 से 130 आया, मेरे को पता था कि यहाँ आएगा। कल के वीडियो में मैंने क्लियर कट समझाया था कि यहाँ तक आएगा, वो, वो डर का माहौल पैदा करेगा, उसके बाद ही ये कुछ होगा इसमें। तो कल वाला वही लाइन है, देखिए एज it is वो लाइन ये डॉट से मैंने ड्रॉ किया था, ये जो इलेक्शन के रिजल्ट वाले दिन का लो और ये लो को टच करके ये देखिए एग्जैक्टली आज का हाई यहाँ पे छुआ है। अब जब तक इस लाइन के अंदर नहीं घुसेगा ये तेजी में नहीं आया, फिर से एक रिवर्स डाउन साइड है। सो अभी भी चिंता की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप देखो निफ्टी में खेल खेल के आपने कितना पैसा गंवा दिया। अब मैं इसलिए इंट्राडे का जो ऑप्शन वाला बोला, उसमें भले ही आपको किसी, किसी दिन अगर लॉस भी होता है हज़ार बारह सौ रुपये से ज़्यादा या दो हज़ार ढाई हज़ार से ज़्यादा नहीं हो सकता है, लेकिन इसमें आपने कितने पुट ले लेके ले लेके ले लेके भर गए, है ना, इसीलिए मैंने वो तरीका निकाला। लेकिन अभी ये एक ऐसे जंक्चर में आप देखो, कल मैंने आपको यहाँ पे बोला था कि इसको छूने आएगा, मगर इस लाइन के अंदर घुस के अब क्लोज करना इतना आसान नहीं है। अंदर घुस के क्लोज कर दिया तो फिर ये नया हाई बनाएगा, लेकिन चांसेस बहुत कम है। अभी भी मैं बोल रहा हूँ इतना बढ़ने के बाद 120 कल मैंने बोला आपको, लेकिन 120 नहीं बनता, ये लाइन के ऊपर क्लोज आना चाहिए। ये लाइन देखिए, ये लो और ये लो, ये, ये ब्रेकडाउन आ चुका है, ये ब्रेकडाउन था, देखिए ये ब्रेकडाउन था और ये ब्रेकडाउन को रिटेस्ट किया। अब नियम से ऐसा आना चाहिए मूवमेंट, लेकिन अगर ये इस लाइन के ऊपर निकल गया तो फिर ये महीना भी आपका बाबा जी, मगर होना नहीं चाहिए। और जो मैं इंट्राडे में दे रहा हूँ, भले आठ रुपये में दे रहा हूँ, साढ़े आठ में दे रहा हूँ, वो बंद होते होते अगर सात भी हो जाता है तो भी आपको क्या नुकसान है। इंट्राडे में एक रुपये का नुकसान क्या है, डेढ़ रुपये, या ग्यारह का टारगेट दिया दस तक भी गया तो दस पे काट लो अगर लगता है आपको। मगर यहाँ क्या हो रहा है, आप पुट जमा कर रहे हो सितंबर एंड के, फिर अक्टूबर एंड, पहले हमने अगस्त एंड के लिए, अब सितंबर एंड के लिए, ठीक है। अभी सितंबर में टाइम है, हम बोल सकते हैं, लेकिन देखिए क्या हुआ, तीन चार दिन गिरा, ठीक है, यहाँ तक लाया, वापस इसका फिफ्टी परसेंट तो ला दिया।
ये लोग क्या कर रहे हैं, किसी भी पुट वाले को जीने नहीं दे रहे, ठीक है। आज देखा जाए तो निफ्टी स्ट्रांग हो गया बैंक निफ्टी से आज, ये देखो। मगर आज की क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर 120 के ऊपर क्लोज कर जाता है तो मैं बोलूँगा भैया थोड़ा सावधान हो जाइए, लेकिन मुझे लगता है एक डाउन साइड आएगी। अभी दो बज गई है, अब दो या दो दस से आनी चाहिए। अभी 180 पॉइंट ऊपर है, देखते हैं आज क्या होता है। एग्जैक्टली रेजिस्टेंस पे अगर आप देखोगे तो ये रेजिस्टेंस पे, ये कल ही मैंने बोला था यहाँ तक आएगा, और आज भी सुबह भी आपको समझाया था पच्चीस हज़ार पचास, पच्चीस हज़ार पचास स्पॉट से लेके पच्चीस हज़ार नब्बे के बीच तो आपको शॉर्ट करना है। और स्टॉप लॉस डालना है पच्चीस एक सौ बीस का, क्लोजिंग बेसिस, क्लोजिंग बेसिस। तो इतना छोटा सा तो दिया। अब कुछ लोग बोलते सर आप निफ्टी में ये क्या दे, अरे तो भैया इतना तो दूंगा ही, नहीं दूंगा तो क्या करूंगा इसको। मेरा टारगेट मैं अभी भी अक्टूबर का वही रख रहा हूँ, लेकिन अभी ये इमीडिएट स्टॉप लॉस ही है, ठीक है। फिर उसके बाद ऑल टाइम हाई देखेंगे क्या होगा। तो अभी तक तो क्लोजिंग क्या आती है देखो, चार्ट के हिसाब से ये यहाँ से एक रेजिस्टेंस फेस होना चाहिए। अब सोचो आज मैंने इसको आईसीआईसीआई प्रू को सेल दिया है 749 पे करीब पे, मार्केट 200 पॉइंट ऊपर है, ये चौदह रुपये नीचे है आईसीआईसीआई प्रू लाइफ। जय जिनेंद्र।